दोस्तों, आज हम बना रहे हैं poha cutlet. Poha cutlet बनाना बहुत ही आसान है, बहुत जल्दी ये बन भी जाता है और एकदम कुरकुरी ऊपर से और अंदर से एकदम बढ़िया सी सॉफ्ट बन के तैयार होती है। आप इसे ग्रीन चटनी या टमाटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। तो चलिए बनाना कैसे है देख लेते हैं। एक बाउल में एक कप poha डालेंगे और इसे दो तीन पानी से धो के और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो आप देख पा रहे हैं मैं धो ली और थोड़ा सा पानी डाल दी और अभी मैं इसको साइड में रख देती हूँ। अभी मैं उबला हुआ तीन आलू ले ली, इसका मैं छिलका निकाल दी, अभी मैं इसको ग्रेट कर लेती हूँ। आप चाहे तो मैश भी कर सकते हैं, पर ग्रेट करिएगा तो बहुत बढ़िया बनके तैयार होता है। इसमें छोटे बड़े चंक्स नहीं रहेंगे और सारा आलू एक समान ग्रेट हो जाएगा। तो ये देखिए आलू भी ग्रेट हो गया है और poha को भी रखे हुए पाँच मिनट के आसपास हो गया है। तो poha भी बढ़िया से सॉफ्ट हो गया है। मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए हाथ से जब मैं poha को मैश कर रही हूँ तो ये बहुत अच्छे से मैश हो रहा है। तो अब हम poha को पानी से निकाल लेंगे, थोड़ा दबाते हुए इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है, poha ने जो सोख किया है पानी को, उसको मैं दबाते हुए निचोड़ के और इसी आलू में poha को डाल लेती हूँ। तो मैं poha को डाल ली आलू के साथ। अभी मैं एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल रही हूँ, एक बारीक कटा हुआ हरा मिर्च और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। इसी के साथ मैं थोड़ा सा दो चम्मच जितना बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च डाल रही हूँ। शिमला मिर्च से इस कटलेट में बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। आप चाहे तो शिमला मिर्च के साथ साथ थोड़ा सा गाजर, मटर भी इसमें डाल सकते हैं। अभी मैं इसमें एक चम्मच चाट मसाला, स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा मैं इसमें ब्लैक पेपर पाउडर डाली हूँ। अभी मैं इसमें थोड़ा सा ऑरिगेनो डाल रही हूँ, इससे भी बहुत बढ़िया इसमें फ्लेवर और टेस्ट आ जाएगा। और बाइंडिंग के लिए मैं दो चम्मच इसमें ब्रेड क्रम्ब डाली हूँ। इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे। तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा ब्रेड क्रम्स डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हमने इसमें poha जो डाला है ना, उससे इसमें बहुत अच्छे से बाइंडिंग आ जाती है। बस दो या तीन चम्मच इसमें ब्रेड क्रम्ब डालिएगा तो इसमें अच्छे से बाइंडिंग आ जाएगी। आप थोड़ा सा मिश्रण को हाथ में लेके गोला बना के देख सकते हैं। अच्छे से ये बाइंड होता हो तो आप इसका कटलेट का शेप दे दीजिए। अगर बढ़िया से बाइंड नहीं हो रहा है तो आप इसमें एक चम्मच और ब्रेड क्रम्ब डाल के और फिर बढ़िया से मिला लीजिए। फिर आप इसको कटलेट का शेप दीजिएगा तो आराम से आ जाएगा। तो इसी तरीके से सारे कटलेट को हम पहले बना के रख लेते हैं। थोड़ा सा आप पार्ट ले लीजिएगा मिश्रण में से, इस तरीके से गोला बनाते हुए हाथ पे रख के थोड़ा सा स्मूथ कर लीजिएगा और थोड़ा सा दबा दीजिएगा ऊपर से और उंगली की सहायता से इसका किनारा जो है थोड़ा सा आपको मोटा कर लेना है। अगर फटा फटा रहे तो इस तरीके से घुमा घुमा के इसे चिकना करते हुए इसका किनारा थोड़ा सा अच्छे से शेप में दे दीजिएगा। बहुत बढ़िया से इसका कटलेट का शेप आ जाता है। तो हम सारे कटलेट को बना के रख लिए हैं और अब हम इसके लिए एक स्लरी तैयार करेंगे जिसमें हम इसको कटलेट को डिप करेंगे। तो एक बाउल में दो चम्मच जितना मैं मैदा डाल रही हूँ और दो चम्मच जितना ही कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ। थोड़ा सा इसमें नमक डाल देंगे, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डाल देते हैं, एक बार अच्छे से मिला लेंगे और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए एक पतला सा स्लरी बना के तैयार कर लेते हैं। इस स्लरी में पहले हम डिप करेंगे कटलेट को, उसके बाद ऊपर से फिर से हम कोटिंग करेंगे। तो ऐसे जब आप कटलेट बनाएँगे ना तो इसमें बहुत बढ़िया से लेयर आ जाती है कटलेट के ऊपर और एकदम क्रिस्पी कटलेट बन के तैयार होता है और तेल में डालने के बाद वो बिखरता नहीं है। तो इसलिए ये स्लरी बनाना बहुत ज़रूरी है। आप देख पा रहे हैं बहुत गाढ़ा स्लरी को नहीं रखना है। मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए एकदम पतला स्लरी बना के तैयार कर ली। अब इसको चेक करके मैं दिखा रही हूँ, ये देखिए चम्मच को हम उल्टा कर रहे हैं तो एकदम पतली सी इस पर कोटिंग आ रही है। तो इसी तरीके का स्लरी हमें चाहिए। अब कटलेट को क्रिस्पी करने के लिए आप कॉर्नफ्लेक्स ले सकते हैं या ब्रेड क्रम ले सकते हैं। तो मैं कॉर्नफ्लेक्स भी रख ली हूँ और थोड़ा सा ब्रेड क्रम भी है। अगर कॉर्नफ्लेक्स कम पड़ जाएगा तो हम फिर ब्रेड क्रम में कोट कर लेंगे। तो थोड़ा सा मैं तोड़ दी कॉर्नफ्लेक्स को और अब हम कटलेट बनाना शुरू करते हैं। तो एक कटलेट को ले लेंगे, इस स्लरी में डिप करके और निकाल लेंगे। फोक की सहायता से निकालेगा तो एक्स्ट्रा जो स्लरी है वो इसी बर्तन में आ जाएगा और ये जो है कॉर्नफ्लेक्स वो ख़राब नहीं होगा। तो अब हम कॉर्नफ्लेक्स में इस कटलेट को डाल दिए हैं और अच्छे से इसके ऊपर हम कॉर्नफ्लेक्स को लगा लेते हैं। तो ये देखिए बहुत बढ़िया ये देखने में लग रहा है ना अभी से ही। फ्राई होने के बाद ये और बढ़िया देखने में लगता है और खाने में तो इसका टेस्ट पूछिए मत, बहुत बढ़िया लगता है। तो इसी तरीके से सारे कटलेट को हम पहले स्लरी में डीप करके निकाल लेंगे, फिर हम इसको कॉर्नफ्लेक्स में कोट करके रख लेंगे। तो आप चाहे तो कॉर्नफ्लेक्स में कोट कर सकते हैं, ब्रेड क्रम में कोट कर सकते हैं, poha में कोट कर सकते हैं, सेमिया में कोट कर सकते हैं, आपको जिसमें कोट करना हो उसमें कर सकते हैं। कटलेट के ऊपर ये सबसे कोट कर लेने से ना बहुत बढ़िया क्रिस्पी कटलेट बनके तैयार होता है और ज़्यादा टाइम तक ये क्रिस्पी बना रहता है। तो अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो तेल में गर्म होने के लिए डाल दी और अब मैं एक एक करके इसमें कटलेट डाल देती हूँ फ्राई होने के लिए। इसको फ्राई करने में आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, चार से पाँच मिनट में फ्राई हो जाता है। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसे हम बढ़िया से फ्राई कर लेते हैं। उलट पलट के दोनों तरफ से जब तक ये अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाए और इसके ऊपर गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए तब तक आप इसे फ्राई करिए। और जैसे ही इसके ऊपर बढ़िया सा कलर आ जाएगा, देखने में एकदम क्रिस्पी हो जाएगा, फिर हम इसे निकाल लेंगे। गैस का फ्लेम लो नहीं करना है, मीडियम ही रखिएगा, नहीं तो हाई भी रख सकते हैं, पर मीडियम में बहुत बढ़िया इसके ऊपर कलर आएगा। तो आप देख पा रहे हैं कितना बढ़िया इसके ऊपर कलर आ गया है। और इसे बहुत ज़्यादा देर तक भी फ्राई नहीं करना होता है, क्योंकि हमने इसमें उबला हुआ आलू, और इसमें सोक किया हुआ poha डाला है। इसमें जो भी सामान हम डाले हैं वो सब ऐसे खाने वाला है, तो इसलिए इसको बहुत ज़्यादा हमें फ्राई नहीं करना है। जब इसके ऊपर अच्छा सा कलर आ जाए, ऊपर से एकदम क्रिस्पी हो जाए, फिर आप इसे निकाल लीजिए। तो आप देख पा रहे हैं कितना बढ़िया हमारा कटलेट बनके तैयार हुआ है। आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आप सभी को ये बहुत पसंद आएगा। कभी भी आप इसे बना सकते हैं, शाम का नाश्ता हो या फिर कभी भी बच्चे को कुछ क्रिस्पी और चटपटा सा खाना हो तो आप बना के उसे दे सकते हैं। हेल्दी भी है, टेस्टी भी है और घर में रखे सामान से बन के तैयार हो जाता है। ये देखिए मैं तोड़ के भी दिखा रही हूँ कितना बढ़िया एकदम क्रिस्पी ऊपर से और अंदर से सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है। तो मैं इसे टमाटो केचप के साथ सर्व करने जा रही हूँ। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।